नमस्कार, स्वागत है आपका खबर बिहार झारखंड में। साथ में आपके आहना पुंज और बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। 18 जुलाई को बेंगलुरु में विपक्षी दलों की बैठक होने वाली है। उससे पहले एक बड़ी खबर भी लेकिन इसी बीच सामने आ चुकी है। केंद्र के अध्यादेश के खिलाफ कांग्रेस ने आम आदमी पार्टी का समर्थन किया है। अध्यादेश पर आम आदमी पार्टी को साथ देते हुए कांग्रेस महासचिव केसी वेणुगोपाल ने यह कहा है कि उनकी पार्टी अध्यादेश का समर्थन नहीं करेगी। साथ ही साथ उन्होंने ये तक कह दिया कि आम आदमी पार्टी को बेंगलुरु में होने वाली विपक्ष की जो बैठक है इसमें आना चाहिए। आम आदमी पार्टी ने कांग्रेस के इस फैसले का स्वागत किया है। और वहीं हमारे वरिष्ठ संवाददाता प्रशांत झा जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं इस मामले को लेकर। प्रशांत झा जी, सबसे पहला सवाल ये कि लगता है जो बैठक में केजरीवाल जी ने शर्त रखी थी वो कांग्रेस ने कहीं ना कहीं मान लिया कि बैठक में बात जो है पहले अध्यादेश पर होगी और उसी के बाद किसी और मुद्दे पर बात करेंगे।
बिल्कुल सही कह रही हैं आप आहना, क्योंकि देखिए जिस तरह से अरविंद केजरीवाल ने 23 जून के पटना की बैठक में सीधे तौर पर कह दिया था कि जो केंद्र सरकार का ऑर्डिनेंस है उस पर जब तक सहमति नहीं बनेगी, उस पर चर्चा नहीं होगी, तब तक उनकी पार्टी इस विपक्षी एकता की बैठक में पूरी तरह से शामिल नहीं होगी। और कांग्रेस लगातार इस मामले पर कुछ भी बोलने से इनकार कर रही थी, लेकिन जैसे ही कांग्रेस की तरफ से हरी झंडी दिखाई गई है, अब यह साफ हो रहा है कि आप पार्टी जो 17 और 18 जुलाई को बेंगलुरु में बैठक होने वाली है, उस बैठक में शामिल ही नहीं होगी, बल्कि बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेगी। देखिए, इस जो ऑर्डिनेंस पर कांग्रेस के साथ जाने के पीछे के जो कई राजनीतिक कारण हैं, उसमें से एक बड़े बड़ा कारण यह है कि कांग्रेस यह समझ रही थी कि विपक्षी एकता की जो मुहिम नीतीश कुमार ने शुरू की है, उस मुहिम को तब तक मजबूती नहीं मिलेगी जब तक देश के जितने भी विपक्षी पार्टियाँ हैं लोकसभा में, वो तमाम एक साथ नहीं आती हैं।
हम्म।
और आप जब जिस जब आपने इस मामले से खुद को किनारा कशी कर लिया था, तब ये माना जा रहा था कि आपके हट जाने से पंजाब और दिल्ली में विपक्षी दलों को काफी नुकसान हो सकता है और इसी नुकसान के मद्देनजर कांग्रेस ने यह फैसला लिया है और कांग्रेस ने सहमति जता दी है कि वो ऑर्डिनेंस के मुद्दे पर, मुद्दे पर केंद्र सरकार का सपोर्ट नहीं करेगी। आहना।
बिल्कुल प्रशांत जी, देखिए कहीं ना कहीं कांग्रेस बेशक कहीं भी आम आदमी पार्टी का सपोर्ट करे ना करे, लेकिन अब चलिए इस मामले पर तो कर दिया है। दूसरी बैठक होने से पहले पहले ही ये कहीं ना कहीं अब फैसला या ये कहिए कि इस बात को आगे रख दिया गया कि हम इस अध्यादेश के खिलाफ रहेंगे। तो क्या इसको कहा जाए कि कांग्रेस जो है लगी हुई है पूरी मुहिम में कि किसी तरह से विपक्ष को जोड़ लिया जाए और केजरीवाल का आना उनके लिए एक इंपॉर्टेंस है?
आना एक बात आपको पहले देखना पड़ेगा कि 23 जून की बैठक में कुल 17 पार्टियाँ शामिल हुई थी, जिसमें आरजेडी और जेडीयू भी थी। 15 पार्टियाँ जो दूसरे राज्यों की थी वो इसमें शामिल हुई थी।
हम्म।
अब इसमें 24 दल शामिल हो रहे हैं, यानी दो दर्जन पार्टियाँ अगर शामिल होती हैं और उन पार्टियों में आप भी शामिल है, तो निश्चित तौर पर जो 404 सीट का जो एक आकलन है विपक्षी दल का, कांग्रेस का, उस पर उसको मजबूती मिलेगी।
हम्म।
और दूसरी तरफ आपको बता दें कि जिस तरह से नीतीश कुमार ने जो पहला उसका ब्लूप्रिंट बनाया था और जिसमें जो पहले मुद्दा पहला मुद्दा रखा था, जिस मुद्दे के तहत वन टू वन फाइट की बात की गई थी, यानी जहां भी एनडीए गठबंधन का कैंडिडेट होगा वहां विपक्ष का एक कैंडिडेट होगा।
हम्म।
इन तमाम मुद्दों पर एक आपके न रहने से परेशानी हो सकती थी। दूसरी तरफ देखिए कि इसमें अभी तक मायावती को शामिल नहीं हुई हो रही हैं और जयंत चौधरी जो कि उत्तर प्रदेश में एक बड़े दल के रूप में हैं, उनके भी शामिल होने के कहीं से सूचना नहीं है। वहीं आप देख लीजिए कि जो महबूबा मुफ्ती हैं और साथ में जो उमर अब्दुल्ला हैं, उन्होंने इस अभी तक क्लियर नहीं किया है कि 17 और 18 जुलाई की जो बैठक है बेंगलुरु में, उसमें वो शामिल होंगे कि नहीं। एक बात और जानकारी आपको दे दें कि 17 और 18 का जो बैठक है, उस बैठक में 17 तारीख को साढ़े छह बजे शाम से यह बैठक शुरू होगी। औपचारिक बात होगी पहले, उसके बाद डिनर का कार्यक्रम है। 18 तारीख को विधिवत पार्टी इसमें विपक्षी दलों की बैठक शुरू होगी, जिसमें तमाम दल अपने जो उनके विचारधारा है और जो उनके जो उनका रणनीति है उसका खुलासा करेंगे।
हम्म।
इसमें एक खुलासा नीतीश कुमार को करना है कि जो पूरे ये जो गठबंधन है, जो अब तक इसका नाम भी घोषित हो गया है, उसका भी एलानिया नाम हो जाएगा और साथ में वन टू वन फाइट की जो बात लगातार नीतीश कुमार कर रहे हैं उस पर सहमति बनाने की कोशिश होगी।
हम्म।
लेकिन इसमें एक समस्या ये होगी, जो छत्रप दल हैं, जैसे पश्चिम बंगाल का, बिहार और झारखंड में इसमें कोई परेशानी नहीं है, लेकिन परेशानी शुरू होगी दिल्ली में, परेशानी शुरू होगी पंजाब में, परेशानी शुरू होगी बंगाल में, जहां पर कांग्रेस और लेफ्ट और एक साथ अगर टीएमसी साथ में आती है तो mamta banerjee निश्चित तौर पर लेफ्ट की पार्टियों को अपने साथ अपने गठबंधन में शामिल करने को तैयार नहीं होंगी।
हम्म।
अब देखना यही है कि 18 तारीख को आखिर इस कन्वे इसका कन्वेनर का अनाउंसमेंट क्या होता है, जो रणनीति है उसके अनाउंसमेंट क्या होता है, इस पर एनडीए की भी नजर है, पूरे देश की भी नजर है, क्योंकि पूरे देश को तो पता चल जाएगा कि 2024 के जो चुनाव है उसमें नतीजा क्या होने वाला है। आहना।
बिल्कुल प्रशांत जी, अब कहीं ना कहीं देखना यह भी होगा कि विपक्ष जो है कितनी देर तक इसको अब ये कहेगा, क्योंकि पहले कह रहे थे कि केजरीवाल जी ब्लैकमेल करते हैं, अब देखते हैं ब्लैकमेल किया उसका क्या कुछ नजरिया देखने को मिला मिलता है विपक्ष की ओर से। शुक्रिया प्रशांत जी।